एक question solve करते है, question में क्या लिखा है, find the value of this expression, जे ही question है, ठीक है, IIT में आ चुका है, इस question के structure से हमें क्या पता लग रहा है, जैसे 0 से 1 है, 1 माइनस एक से इश्वा 50, पावर 101, ये भी 0 से 1 है, 1 माइनस एक से इश्वा 50, पावर 100, तो इस question को देखती है, मुने को समझ में आ गय कि ये integral और ये integral, तो एक जैसा integral है, दौनों में पावर 0 से 1 है, और 1 माइनस एक से इश्वा 50 लिखा हुआ है, दौनों में, बस पावर अलग अलग है, एक जगह 100 और एक जगह 1 0 1 है, तो इस से भी मेरे को क्या क्लिक कर जाना चाहिए, कि ये तो reduction formula है, ठीक है, तो पहले हमे के लिए, और फिर उसमें 100 और 101 रखके ये वाला चीज़ डिराइब का सकते है, तो पहले तो मैंने क्या क्या, इन दौनों integral को देखके, मैंने अपनी दफ से एक माना, in is equal to 0 से लेके 1 तक, 1 माइनस x raised to power 50, ये ठीक है, इन दौनों integral में अंतर क्या है, limit दौनों का सेम है, 1 मा पावर अलग अलग तो power मैंने क्या क्या है, जनल ले लिया, अब इसका मेरे को reduction formula, generate करना है, n की value रखके, वो भी जो भी desired expression है, वह जाएगा, ठीक है, reduction formula का मतलब का, in अगर ये है, तो मेरे को, in minus 1 या, in plus 1, अच्छा, reduction formula का मतलब तो वैसे होता है, कि, in को मेरे को lower n से relate करना है, reduce करना है, in minus 1 से, या in minus 2 से relate करना है, बट अगर हमाल लिया, by chance किसी भी वज़े से, मैंने solve के और power बढ़ जाए, तो भी कोई दिक्कत नहीं, अगर in, in plus 1 से relate हो जाए, तो भी कोई दिक्कत नहीं, हमने उसकोल टगर के लिख लिया, तो in plus 1 reduce होगे, in के terms में आगे, ठीक ह तो अगर limits ऐसे रहेगा, तो हम क्या करेंगे, bypars लगेंगे, ठीक है, अब आगे कैसे बढ़े हैं, bypars लगेंगे, substitution करेंगे नहीं, क्यों limit चेंज नहीं करना है अभी तो, तो हमने दूसरा function 1 ले लिया, 1 minus x raise to power 50 raise to power n, dx ले लिया, ठीक है, इसको first बोल दिया, इसको second, तो raise to power n, evaluated between 0 and 1, फिर minus 0 से लेकर 1 तक, first का integration, sorry, second का integration x, पहले का differentiation हो जाएगा, n into 1 minus x raise to power 50 raise to power n minus 1 into chain rule से, फिर इसको differentiate किया, तो 1 का derivative बोल जिरो, इसका derivative हो जाएगा, minus 50 x raise to power 49, dx, यह हो, ठीक है, अब क्या किया, पहले वाले term को evaluate किया, अगर इसमें 1 रखा, तो यह 0 हो जाएगा, 0 रखा, तो यह 0 हो जाएगा, तो यह तो पूरा कितना हो गया, 0, i n is equal to, n constant है बाहर निकाल दिया, इस minus को बाहर निकाल दिया, 50 को बाहर निकाल दिया, तो minus minus plus हो गया, 50 n बाहर आ गया, 0 से लेके 1 तक, x और यह x ratio 49, x ratio 50, into 1 minus x ratio 50, raise to power n minus 1 dx, यह बना, ठीक है, अब मैंने वापस i n देखा, i n में क्या है, 0 से 1 तक है, 1 minus x ratio 50 का कोई power है, तो 0 से 1 तक तक तो यह है, 1 minus x ratio 50 का भी एक power है, बट यह extra है, ठीक है, तो अभी तो इसको directly i n minus 1 नहीं बोल सकते, तो इस x ratio 50 का क्या करें, x ratio 50 यहां पर भी दिखाए दिया, यहां पर भी दिखाए दिया, तो फिर बस मेरे को click कर जाना चाहिए, क्या click कर जाना चाहिए, कि जो बाहर लिखा हुआ x ratio 50, इस से मैंने इस term को generate कर लिया, अगर यह term generate हो गया, तो इसकी power chain हो जाएगा, माला ultimately मेरे को इसको भगाना है, या इसको use करना है, तो कैसे किया, अंदर वाला term generate करने के लिए हमने एक जोड़ा और एक घटाया, तो इसको ऐसे लिख लिख लिखा, इन्टू, 1-x raise to bar 50, raise to bar n-1 dx, यह ऐसे लिखा हो, यह अला term तो ऐसे लिखा हो है, इस वाले term को ऐसे लिख लिख लिखा, तो यह 1 और 1 cancel हो जाएगा, यह minus minus plus हो जाएगा, तो यह यह आ जाएगा वापस, तो अब इस term को इन दौनों से multiply किया और separate कर दिया, तो यह वाज़ा हैगा, 50 n तो ऐसी बाहर आ गया, पहले इस 1 से multiply हो, तो 0 से 1, 1-x raise to bar 50, raise to bar n-1 dx, ठीक है, यह अलग हो गया, minus 0 से लिखे 1 तक, यह और यह term एक जैसा है, तो इसका power एक बढ़ जाएगा, यह अगर y लिखा है, तो यह y raise to bar n-1 लिखे, तो y और y raise to bar n-1 को multiply करोगे, तो y raise to bar n आ चाहेगा, into dx, ठीक है, बस अब यह desired form में आ गया, 0 से 1 तक है, 1-x raise to bar 50 का कोई power लिखा हो है, तो जहां से हमने शुरू किया था, उसमें हमने क्या हो ला था, i का lower subscript क्या है, जो भी power है, ठीक है, तो यहां पर पहले term में power कितना है, n-1, तो यह integral को हम क्या लिख सकते हैं, i n-1, this is 50 n, into i n-1, minus, इसमें power n है, और कोई extra term है नहीं, तो यह हो गया i n, तो यह हो गया, यह left hand side कहां से शुरू किया था, i n से, तो left hand side पे तो अभी भी i n लिखा हो है, ठीक है, यह हो गया, 50 n into i n-1, minus 50 n into i n, तो इस i n वाले term को अधर ले गए, तो प्लस बन जाएगा, उधर जाके 50 n इदर से आ गया, और 1 इदर से आ गया, तो यह हो जाएगा, 51 n into i n is equal to, sorry, 51 n नहीं आएगा, 50 n plus 1 आएगा, is equal to 50 n into i n minus 1, यह हो गया, ठीक है, तो यहाँ से कितना आगया, i n upon i n minus 1, is equal to 50 n upon 50 n plus 1, यह आगया, ठीक है, i n क्या था फिर हमारा, 1 minus x जोगा 50 वे पावर n, वो वैसे भी हमने इसको देख के लिखा था, तो इस हिसाब से अब यह जो हमें value निकालना है, वो किसका निकालना है, 50 50 into यहाँ पर पावर 100 है, तो यह हो जाना चाहिए, i 100 divided by, इस पर पावर 101 है, त्यों हो गया, 101, यह चाहिए हमें, ठीक है, तो अब हमने निकाल दिया, required, यह ठीक है, value is equals to 50 50 into i 100 upon 101, ठीक है, तो यहाँ से कैसे आएगा, इसमें हमने n की जगए 101 रख भी है, तो यहाँ आएगा, i 101 upon i 100, क्योंकि n-1 है, is equals to, यहाँ 101 आगया, उसको 50 से multiply किया, तो 101 को 50 से multiply गया, तो कितना आजाएगा, 50 50 upon, denominator में एक ज्यादा आजाएगा, तो 50 51, यह ठीक है, तो, यह तो इसका रैसी ब्रोकल है, this is equals to 50 50, और i 100 upon i 101 कितना होगा, इसका रैसी ब्रोकल, तो आजाएगा 50 51 upon 50 50, यह ठीक है, यह और यह cancel होगया, तो answer आगया हमारा 5051, यह ठीक है, यह answer होगा, बस इसमें भी मतलब, reduction formula टाइप गी है, question यह भी, जे ही में आ चुका है, जैसा हमें ने बोला, चार चार्ण हमें लेक है, झाल